सभी को नमस्कार। बच्चों, मैं D Venkat Swamy TGT Hindi, Telangana Adarsh Pathshala, Mutrajpally, Gajwel, जिला SIDDIPET से। बच्चों, आज हम पढ़े कैसे इस विषय के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, जब हम पढ़ने के लिए सोचते हैं तब हम परेशान रहते हैं कि पढ़े कैसे। लेकिन बच्चों, पढ़ना उतना कठिन नहीं है, पढ़ना बहुत आसानी है, क्योंकि हम चित्र देखते हुए पढ़ते हैं, कभी बिना चित्र के अक्षर भी पढ़ते हैं और अक्षरों को मिलाते हुए पढ़ते हैं और शब्दों को मिलाते हुए भी पढ़ते हैं। देखिए बच्चों, हम चित्र देखते हुए कैसे पढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए बच्चों, यहाँ आम का चित्र है। आम का चित्र, आम का चित्र में आ और माँ, आम का चित्र देखते हुए हम आ और माँ दोनों अक्षरों को पढ़ते हैं। यहाँ देखिए बच्चों, हम बिना चित्र के अक्षर भी पढ़ते हैं और अक्षरों को जोड़कर पढ़ते हैं। जैसे देखिए बच्चों, का प्लस मा प्लस ला, कमल। इस प्रकार का, मा और ला तीन अक्षरों को जोड़कर हम कमल शब्द पढ़ते हैं। इसी प्रकार हम वाक्य भी पढ़ते हैं, जैसे घर चल, नल पर जल भर। यहाँ देखिए बच्चों, हम विराम चिन्हों का ध्यान रखते हुए पढ़ना चाहिए। यहाँ देखिए बच्चों, रोको मत जाने दो, यह एक वाक्य है। इस वाक्य में हम अल्प विराम का उपयोग किया गया है। यह अल्प विराम के वजह से इस वाक्य का अर्थ इस प्रकार बदल जाता है। देखिए बच्चों, पहला वाक्य रोको मत जाने दो, यानी इसका अर्थ है आप रुकिए, आप मत जाइए, इस प्रकार होता है। और तीसरा वाक्य में रोको मत जाने दो, इस वाक्य का अर्थ क्या हो सकता है बच्चों? रोको मत बोले तो उनको नहीं रोकना चाहिए, जाने दो बोले तो उनको जाने दीजिए। इस प्रकार इस वाक्य का अर्थ होता है। अल्प विराम का उपयोग करने से इस वाक्य का अर्थ इस प्रकार बदल जाता है। ठीक है बच्चों, हम इस प्रकार चित्र देखते हुए, बिना चित्र के और अक्षरों को मिलाते हुए, वाक्यों में विराम चिन्हों का उपयोग करते हुए पढ़ते हैं। पढ़कर इसका अर्थ समझ सकते हैं। बच्चों, पढ़े कैसे इस विषय के अंतर्गत मुख्य रूप से चार भाग होते हैं, जैसे पठित गद्यांश, अपठित गद्यांश, पठित पद्यांश और अपठित पद्यांश। ठीक है बच्चों, आज हम पढ़े कैसे विषय के अंतर्गत द्वितीय भाग अपठित गद्यांश के बारे में पढ़ेंगे।
देखिए बच्चों, अपठित का अर्थ है जिसे पहले पढ़ा ना गया हो। पाठ्य पुस्तकों में ना पढ़े गए गद्यांश अपठित गद्यांश कहलाते हैं। अपठित गद्यांश के द्वारा पाठक की बुद्धि, सामान्य ज्ञान और उसके स्वतंत्र अध्ययन की क्षमता का पता चलता है। बच्चों, हम अपठित गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर देते समय इन मुख्य बातों का ध्यान रखना चाहिए। हम अपठित गद्यांश को ध्यान से दो तीन बार पढ़े। प्रश्नों के उत्तर हमेशा गद्यांश से ही हो। प्रश्नों के उत्तर छोटे और एक वाक्य में हो। प्रश्नों के उत्तर से संबंधित मुख्य अंश या वाक्य को रेखांकित करें। प्रश्नों के यदि विकल्प दिए हो तो विकल्पों को ध्यान से पढ़कर सही उत्तर को चुने। शीर्षक गद्यांश के मूल भाव और उद्देश्य से संबंधित हो। ठीक है बच्चों, अब हम गद्यांश को पढ़ेंगे। कल मीना का जन्मदिन था। पिताजी ने छत से गुब्बारे लटकाए और घर को गुलाब के फूलों से खूब सजाया। माँ ने केक, मिठाइयाँ और शरबत बनाया। मीना ने नए कपड़े पहने। शाम को मीना के घर पर उसके कुछ दोस्त इरफान, सुनीता, मेरी और सुरेश आए। मीना ने मोमबत्ती बुझाई और केक काटा। सभी दोस्तों ने मिलकर बधाई गीत गाया। बधाई हो बधाई, जन्मदिन की बधाई। मीना ने अपने दोस्तों को केक, मिठाइयाँ और शरबत दिया। दोस्तों ने मीना को उपहार दिए। मीना ने सुरेश से पूछा, तुम मेरे लिए उपहार क्यों नहीं लाए? सुरेश ने जवाब दिया, मेरी माँ घर पर नहीं थी, इसलिए मैं तुम्हारे लिए उपहार नहीं ला सका। मीना की माँ ने मीना को समझाया कि उपहार लेना या देना बड़ी बात नहीं होती है। एक दूसरे की खुशी में साथ देना बड़ी और अच्छी बात होती है। सभी बच्चों ने जन्मदिन धूमधाम से मनाया। बच्चों, अब हम गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना चाहिए, लेकिन इन प्रश्नों का उत्तर देने से पहले हम इन पांच शब्दों को ध्यान में रखना चाहिए। वे क्या है बच्चों? देखिए, क्या, कौन, क्यों, कब और कैसे। इन शब्दों को ध्यान में रखते हुए हम नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर देना चाहिए।
देखिए बच्चों, पहला प्रश्न, पिताजी ने घर कैसे सजाया? दूसरा प्रश्न क्या है बच्चों? माँ ने क्या बनाया? तीसरा प्रश्न क्या है बच्चों? मीना ने केक कब काटा? इसके बाद सुरेश उपहार क्यों नहीं लाया? पांचवा प्रश्न, दोस्तों ने मिलकर कौन सा गीत गाया? छठवां प्रश्न, जन्मदिन कैसे मनाया गया? और अंतिम प्रश्न क्या है बच्चों? इस अनुच्छेद का शीर्षक क्या होगा? देखिए बच्चों, पहला प्रश्न क्या है? पिताजी ने घर कैसे सजाया? इस प्रश्न का उत्तर हम अनुच्छेद में ढूंढकर रेखांकित करना चाहिए। लेकिन बच्चों, इस रेखांकित वाक्यों को हम जैसे का वैसा नहीं लिखना चाहिए। प्रश्न के अनुसार उत्तर को एक वाक्य में लिखना चाहिए। जैसे यहाँ देखिए बच्चों, पिताजी ने घर कैसे सजाया? इस प्रश्न के लिए अनुच्छेद में हम दो वाक्य रेखांकित किए गए हैं। वे क्या है बच्चों? पिताजी ने छत से गुब्बारे लटकाए और घर को गुलाब के फूलों से खूब सजाया। लेकिन लिखते समय कैसे लिखा गया है बच्चों? देखिए, पिताजी ने घर गुब्बारे और गुलाब के फूलों से सजाया। इस प्रकार रेखांकित किए गए वाक्यों से उत्तर को छोटा करके एक वाक्य में लिखना चाहिए। इसके बाद दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न क्या है बच्चों? माँ ने क्या बनाया? इसका उत्तर कहाँ है बच्चों? देखिए अनुच्छेद में। अनुच्छेद में देखते हुए इस उत्तर का भी रेखांकित कीजिए। रेखांकित करने के बाद इस उत्तर को प्रश्न के नीचे लिखना चाहिए। देखिए बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर सिर्फ एक ही वाक्य में है, इसे हम छोटा नहीं कर सकते हैं, इसलिए इस उत्तर को हम सीधा प्रश्न के नीचे लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न क्या है बच्चों? मीना ने केक कब काटा? इसका उत्तर ढूंढिए बच्चों, कहाँ है? हाँ देखिए, इस प्रश्न का उत्तर दो या तीन वाक्यों में हमें मिल गया है। इसे छोटा करके हम मीना ने केक शाम को काटा, इस प्रकार लिख सकते हैं। इसके बाद क्या है बच्चों? सुरेश उपहार क्यों नहीं ला सका? देखिए बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हमें सीधा नहीं मिला है। अब हम क्या करना है बच्चों? रेखांकित वाक्य को देखते हुए प्रश्न के अनुसार उत्तर लिखना चाहिए। देखिए बच्चों, सुरेश की माँ घर में नहीं थी, इसलिए वह उपहार नहीं ला सका, इस प्रकार लिखना चाहिए। इसके बाद कौन सी प्रश्न है बच्चों? दोस्तों ने मिलकर कौन सा गीत गाया? इसका उत्तर हमें सीधा मिल गया है। देखिए बच्चों, इसका उत्तर होगा दोस्तों ने मिलकर बधाई गीत गाया। अब कौन सी प्रश्न है बच्चों? जन्मदिन कैसे मनाया गया?
इसका उत्तर देखिए बच्चों, जन्मदिन धूमधाम से मनाया गया। देखिए बच्चों, अब अंतिम प्रश्न है, इस अनुच्छेद का शीर्षक क्या होगा? बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हमें अनुच्छेद में नहीं मिलता है, इसीलिए हम क्या करना चाहिए बच्चों? अनुच्छेद के विषय और भाव के अनुसार अनुच्छेद का शीर्षक रखना चाहिए। अब सोचिए बच्चों, इस अनुच्छेद का विषय क्या है? इस अनुच्छेद का विषय जन्मदिन है। जन्मदिन के बारे में इस अनुच्छेद है, इसीलिए हम इस अनुच्छेद का शीर्षक जन्मदिन रख सकते हैं। अब इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा बच्चों? इस प्रश्न का उत्तर होगा, इस अनुच्छेद का शीर्षक जन्मदिन होगा। ठीक है बच्चों, अब कोई अनुच्छेद पढ़िए, उससे संबंधित प्रश्न बनाइए, इन प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। ठीक है बच्चों, आज हम पढ़े कैसे विषय से संबंधित द्वितीय भाग अपठित गद्यांश के बारे में पढ़ चुके हैं। तो बच्चों, इस प्रकार कुछ अपठित गद्यांश को लेकर ठीक से अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।